नमस्कार, स्वागत है। पहली बात तो ये, तो टिकटॉक टिकटॉक चलती है, अरे यार भाड़ में जाने दो, थोड़ा इंतजार करो। करंट जीके देखो, समझो, यदि आप वर्ष भर पाँच छः एग्जाम देते हैं तो आप रेगुलर तैयार कीजिए, हर महीने महीने तैयार कीजिए। लेकिन अगर आप केवल पीसीएस देते हैं, आरओ आरओ देते हैं, तो पेपर से एक महीने पहले पिछले छः महीने की ठीक से तैयार कीजिए। बहुत डाइवर्जन होता है इस करंट जीके की वजह से, दिमाग मत खराब कीजिए, मतलब थोड़ा मैच्योर बनिए, समझदार बनिए, किसी की बातों में मत फंसिए, इंतजार कीजिए, अच्छा मिलेगा। एक बात और बताता हूँ, पहली वीडियो से आपको ये पता लग जाएगा, नए तरीके से तैयार किया है इस बार, हाथ से नहीं, कंप्यूटराइज करवाया, रंगीन भी प्रयोग किया है। थोड़ी इंतजार करो, मैं दूंगा आपको करंट जीके। इस वीडियो से ये पता लग जाएगा कि करंट जीके के 20 में से 18 प्रश्न फंसेंगे, यहां से 17 सही हो जाएंगे, एक गलत भी हो सकता है। इंतजार करना, मतलब मजे लेके पढ़ना। ये एक्चुअली मेरा हमेशा ये मानना रहा कि जब करंट जीके तैयार किया जाए तो उसका जो स्टेटिक जीके है वो भी तुरंत तैयार कर लिया जाए। जैसे नोबेल पुरस्कार हैं 2023 दिसंबर में मिले, तो नोबेल पुरस्कार से संबंधित जो स्टेटिक है अल्फ्रेड नोबेल के बारे में 1901 से और 1969 से, इकोनॉमी का स्वीडिश बैंक, स्वीडन, स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम, ये सब उसी समय तैयार कर लेना है, मेरा ये मानना है। तो अब जो करंट जीके आपको मिलेगी मेरे यहाँ से, वो इसी बिहाफ पे मिलेगी कि यदि स्टेटिक, जैसे अभी जीआई टैग मिले हैं, तो जीआई टैग एक्ट कब बना, जीआई टैग का मुख्यालय कहाँ है, जीआई टैग की उत्पत्ति हुई कैसे, ये सब उसी समय समझा दिया जाए कि अगर स्टेटिक जीके का भी प्रश्न आए तो वो आप करंट जीके वाले पोर्शन से अगर मैंने पढ़ा दिया है तो आप हल कर पाए। चलते हैं बिना किसी, वो तो आप समझ ही गए होंगे। पहला, पहली है ये, बिल्कुल पहली वीडियो, सब सेपरेट मिलेगा R O R O plus P C S के लिए। चाहे आप यूपी पुलिस कांस्टेबल दे रहे हैं, अन्य कोई एग्जाम दे रहे हैं, पूरे वर्ष भर नाम रखा है 2024। इस करंट जी जी जो मेरी किताब है ये, इसका नाम रखा है मैंने 2024। दिसंबर 2023 की जो मुख्य घटना है वो है नोबेल पुरस्कार। नोबेल को हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। संस्थापक 21 अक्टूबर 1833 को स्टॉकहोम में जन्मे स्वीडिश आविष्कारक एवं उद्यमी अल्फ्रेड नोबेल। इतनी बड़ी बात लिखने की जरूरत नहीं है, दो तीन फैक्ट्रियां चलती थी भैया की, और ये भैया वैज्ञानिक भी रहे, तो अपने ही नाम पे अपनी ही संपत्ति को दान करके गए और बता के गए कि इसमें से नोबेल पुरस्कार देना है। भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, साहित्य तथा शांति ऐसे नहीं लिखते, बस ये ग्रामेटिकल मिस्टेक हो सकती है इसमें कि क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 1901 से दिए जा रहे हैं। कब से? 1901 से। ये प्रश्न भी बनता है।
अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की स्थापना, ये जो स्वीडिश बैंक है, स्वीडन का केंद्रीय बैंक है, वर्ष 1968 में की थी और उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार प्रदान किया गया। ये ई इन जो फोटो है ना, इन्हीं का है। अब टॉपिक आता है शांति के, देखिए पूरी वीडियो आप देखेंगे तो मजा आएगा, और यहीं से रुक गए आप कह गए ई ससुरा क्या किया है, तो पहले थोड़ा इंतजार करो, मतलब मटेरियल ठीक से देखो, और देखो अधिकारी बनना है तो अपने दिमाग में बहुआयामी सोचना शुरू करो कि पहले इतनी जो बकैती की बिना वीडियो शुरू करने से पहले, तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य तो होगा। ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ अभी बुर्का के खिलाफ वहां प्रदर्शन हुआ, आंदोलन जारी रहे, तो वहां की एक महिला है, मानवाधिकार कार्यकर्ती कर्त्री हैं, मतलब वही नरगिस मोहम्मदी, क्या नाम है इनका? हमारे यहाँ एक हीरोइन का नाम रहा नरगिस, आसानी से याद रखना। ईरान भी याद करना है, ईरान की है ये भी याद करना है, और शांति का नोबेल मिला है ये भी याद रखना है, और नाम भी याद रखना है। अब है भौतिक विज्ञान। 2023 के भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार मिले इन्हें देखते हैं। ऊपर आ जाइए। प्रकाश फिर पिएगा हौले हौले, हौले हौले बाल मां, गाने ये भी सुना होगा आपने। प्रकाश फिर पिएगा हौले हौले, प्रकाश किसकी विषय वस्तु है? लाइट किसकी विषय वस्तु है? फिजिक्स की। पदार्थ में इलेक्ट्रॉन, देखिए ये शॉर्ट टर्म में आएगा तो आपको समझ लेना है। गतिशीलता के अध्ययन के लिए ऐसे प्रायोगिक तरीकों हेतु जो प्रकाश के एटोसेकंड पल्स, मैंने कहा ना प्रकाश, तो प्रकाश से संबंधित खोज के लिए मिला है। कोई अब आप वैज्ञानिक तो हो नहीं तो जो इसका पूरा मतलब समझा पाओ। फिर पिएगा हौले हौले, फिर फेरेंक क्रास्ज, तीन व्यक्ति शामिल हैं इसमें। पियरे अगस्तिनी, पियरे अगोस्तिनी, हौले हौले हुइलियर, एनी एल हुइलियर। दोबारा इसको पूरा समझना है। प्रकाश फिर पिएगा हौले हौले, प्रकाश, प्रकाश से संबंधित ये जो कंसेप्ट है एटो सेकंड वाला, इसके लिए संयुक्त शोध के रूप में दिया गया है। तीन व्यक्ति हैं, तीनों को याद रखना है। तो मैंने कहा कैसे कहा, ये भी याद रखना है किस क्षेत्र, किस बात के लिए मिला है। प्रकाश फिर पिएगा हौले हौले, हौले हौले हुइलियर, अब क्या है, पिएगा पियरे अगस्तनी, फिर फेरेंक क्रास्ज। किस शोध किस बात का है? प्रकाश, पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गलती हो प्रकाश की एटोसेकंड पल्स पर उत्पत्ति। आगे आते हैं चिकित्सा, ये डॉक्टर को आप मान लीजिए इसमें भी दो लोग हैं। इसमें है न्यूक्लियोसाइड आधार संशोधनों से संबंधित खोजों के लिए कोविड 19 के खिलाफ एमआरएनए टीके को विकसित करने के लिए। और डू बीसमैन या वाइसमैन लिखा हुआ होगा, ये बड़े मैं तुम्हें समझाता हूँ, ऐसे लिखा था ना वाइस, इसको वीस भी पढ़ लेते हैं, डब्ल्यू आई एस ई या W I double S E, ये इनके नाम लिखने की परंपरा है। अब जब हिंदी में अनुवाद किया तो वीसमैन वाइसमैन कुछ भी बोल सकते हैं। <coughs> डू वीसमैन और कैटालिन कारिको, कैटालिन कारिको, इसका मैं आपको हिंट देता हूं, इसे कहीं लिख लेना, आगे दिया होगा मैंने, हाँ ये रहा। अम्मी a wise doctor can cure, C U R E, इसका मतलब होता है उपचार करना, कैन क्योर ए कैट, एक बुद्धिमान डॉक्टर एक बिल्ली के रोगों की समाप्ति कर सकता है, उपचारित कर सकता है। ये अम्मी, ये मुझे ये भी याद रखना है कि ये दोनों अमेरिका के हैं। वाइस डॉक्टर, वाइस क्या नाम है इनका, Weissman, do doctor, do do Weissman. Doctor से क्या मतलब है, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में। Cure a cat, Katalin Kariko, दूसरा cure a cat, Katalin Kariko. अगर इतना भी याद रखना है, डॉक्टर के पास बिल्ली लेके गए, डॉक्टर के पास बिल्ली लेके गए, एक नाम तो याद रहेगा कैटलीना कारिको, कैट, कैट माने बिल्ली, और वाइस डॉक्टर के पास, होशियार डॉक्टर के पास लेके गए। आगे चलते हैं, एलेक्सा प्ले म्यूजिक, बहुत दिनों से सुनते हुए आ रहे हैं, ये एलेक्सा अब हमारा डाटा याद रखने में मदद करेगी। एलेक्सा कम मैगी लाई है, एलेक्सा कम मैगी लाई है, ये लो, ई ससुरा अंग्रेजी नहीं सीखत हुआ। यहां पे क्या लिखना है, एलेक्सा। ये आज ही बनाया है मैंने, आज ही तैयार किया है, इसीलिए थोड़ी गलतियां हैं, एक बार चेक हो जाएगा तो वो अच्छे से कर पाएंगे। अभी जो लोगों को मिलेगा तब आप समझ जाएंगे। <coughs> मोंगी जी बावेंडी, पहले व्यक्ति का क्या नाम है, मोंगी जी बावेंडी, ये भी अमेरिकी हैं। और किसी आई एकिमोव, रूसी मूल के अमेरिकी। और ये एलेक्सा है, मैं पूरा समझाता हूं। एलेक्सा कम मैगी लाई है, एलेक्सी आई एकिमोव कम मैगी मोंगी जी बावेंडी लाई है Louis E Brus, Louis E Brus, Alexa I Ekimov, Maggi Moungi G Bawendi. अब देखो यहां अपने आस पास किसी से कह दो बावेंडी, बुरा मान जाएगा भाई, क्या मान जाएगा, बुरा।
आगे आते हैं, ये कौन से विषय का था? फ्रांसीसी मूल के यहाँ लिख दिया होगा, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार क्वांटम डॉट्स के लिए, ठीक है। इससे रसायन केमिस्ट्री वाला हो गया। और अब अर्थव्यवस्था की बात करते हैं। मुझे याद है तो जैसे मैं याद रख रहा हूं वो बताता हूं। अम्मी माने मम्मी होती है। अमेरिका में अर्थव्यवस्था में महिलाओं का गोल्डन योगदान है, सुनहरा योगदान है, या ये कहिए पूरे विश्व में कहीं भी किसी भी प्रकार की इकोनॉमी में महिलाएं अपना विशिष्ट या गोल्डन योगदान रखती है। और अमेरिका की बात मैंने इसलिए जोड़ती है क्योंकि ये अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं। अमेरिका में अर्थव्यवस्था में महिलाओं का गोल्डन वर्क है। इनका नाम है क्लाउडिया गोल्डिन। क्या नाम है? क्लाउडिया गोल्डिन। ये महिलाएं क्यों जोड़ी गई हैं? अर्थव्यवस्था में महिलाओं का महत्व से संबंधित शोध किया है। अम्मी ये कहाँ के हैं? अमेरिका के। देखो पीसीएस दे रहे हो, यूपीएससी दे रहे हो, अगर प्रश्न बनता है तो तीन तीन लाइन का बनाएगा। ये वहां के निवासी हैं, ये नॉर्वे के निवासी हैं, लिख के दे देगा, लेकिन आपको तो याद रखना अमेरिका के हैं अर्थशास्त्री। मैंने कहा आपसे अमेरिका की अर्थव्यवस्था में महिलाओं का गोल्डन वर्क है। गोल्डिन नाम क्या है अर्थशास्त्री का? क्लाउडिया गोल्डिन। सब्जेक्ट क्या था, किस विषय में शोध किया है? अर्थव्यवस्था में महिलाओं का महत्व। कहां के हैं? अमेरिका के। अब आ जाओ, जानू हमारे पे भरोसा काहे नहीं किया, वो एक्चुअली गाना है सोनू, और ये सोना बेबी जानू आप करते ही करते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। और अब तो आपको <laughs> लेकिन भैया एक बात बता रहा हूं, आप समझिए पहले, श्रद्धा और मनोज बनने से पहले एक बार सिलेबस देख लेना ठीक से। इतनी किताबें हैं जो आपको पढ़नी है और उसका भी डाटा पता होना चाहिए। बहुत मतलब इतनी तल्लीनता से मेहनत चाहिए कि सराउंडिंग में यदि कुछ विपरीत हो रहा है पता ही ना लगे। चलिए, जानू के अलावा किसी का साहित्य ना पढ़ूंगी भाई, जानू के अलावा किसी का साहित्य ना पढ़ूंगी। जानू के अलावा जॉन ओलाव फोस्से, क्या नाम है इनका? जॉन ओलाव फोस्से। जानू के अलावा किसी का साहित्य ना पढ़ूंगी भाई ना। नॉर्वे के ये हैं, कहां के हैं? नॉर्वे के लेखक हैं। साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया है। अगला जो टॉपिक है वो भौगोलिक संकेतक, geographical identification, indications, sorry identification नहीं इंडिकेशंस। ये एक्ट बना 1999 में। कब बना एक्ट, ये प्रश्न भी आ सकता है। इसका मुख्यालय है चेन्नई में। एक्ट बना है 1999 में, 2003 में लागू हुआ है।
15 सितंबर 2003 को लागू हुआ और पहला जीआई टैग दिया गया किसको? दार्जिलिंग की चाय को। मुख्यालय कहाँ है? चेन्नई में इसका स्थित है। हाल फिलहाल में जो आपको याद रखने हैं पिछले चार पांच महीने के, उनका डाटा इस प्रकार है। पहले तो नाम याद रखो, करी ईसादाम 2023 उत्तरी कर्नाटक, अराकू वैली काली कॉफी काली मिर्च 2023 आंध्र प्रदेश, माना मदुरई मृदभांड 2023 में तमिलनाडु में, तमिलनाडु को मिला है कंबम अंगूर, कंबम अंगूर तमिलनाडु। देखो इन दोनों को कैसे याद करेंगे, ये याद याद तो डाटा आपको ही करना है सारा, मैं तो वैसे हिंट देता हूं। तुमने कब मना किया? तुमने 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 कब मना किया? मान मदुरई मृदभांड कब? कंबन अंगूर, कंबम अंगूर तुमने तमिलनाडु। ये मैंने यहां लिखा है, आप यहां से देखेंगे। तुमने कब मना किया? तुमने तमिलनाडु कब? कंबम अंगूर मना, मना मदुरई मृदभांड। मृदभांड का मतलब है मिट्टी के बर्तन। इसका जीआई टैग किसको मिला है? तमिलनाडु को। जब उत्तर प्रदेश के हो तो जनपद भी याद रखने हैं, यहाँ स्टेट याद रखने हैं। आगे आ जाओ। रामनगर के आदमी लंगड़े हैं भाई। ये गोंड एक प्रकार की पेंटिंग है, गोंड जनजाति भी है। गोंड पेंटिंग सर्वाधिक जनजाति कहाँ है? मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश जीआई टैग मिला है। लकड़ी की नक्काशी कला 2023 में लद्दाख। नागरी दुबराज चावल, क्या नाम है इसका? नागरी दुबराज चावल 2023 में छत्तीसगढ़। एक्चुअली ये नागरी दुबराज चावल में ये यूपी भी है, तो अलग दो जगह दो जगह को मिला है। ये थोड़ा सा नाम में परिवर्तन है, बता दूंगा अभी। मार्चा चावल बिहार, बसोहली पेंटिंग जम्मू एवं कश्मीर, बनारसी पान अपना पता ही है, लंगड़ा आम हमारे यहीं होता है, रामनगर भंटा, रामनगर भंटा सफेद गोल बैंगन उत्तर प्रदेश को मिला है, आदम चीनी चावल ये उत्तर प्रदेश को मिला है, नागरी दुबराज ये मैंने कहा था ना, ये रहा बासमती है, नागरी दुबराज तो नाम ही है, लेकिन ये बासमती चावल है, ये उत्तर प्रदेश को मिला है। कंफ्यूजन वाले सवाल ही पूछे जाते हैं, तो अब इनकी हिंट मैं बताता हूं आपको, देखो कैसे है। रामनगर के आदमी लंगड़े हैं। अब लंगड़ा आम को तो आप भूल नहीं सकते, खूब खाए होंगे, हमने भी खाए भाई, और मैंने तो बताई था आपको, हमारा तो बाग ही आम का, बहुत पहले बता चुका हूं, ठीक है। रामनगर के आदमी लंगड़े हैं, रामनगर, रामनगर के भंटा सफेद गोल बैगन उत्तर प्रदेश को जीआई टैग मिला है। नगर नागरी दुबराल चावल, नागरी दुबराल चावल कौ, कौन से? बासमती वाले, किसको मिला है? उत्तर प्रदेश को। आदमी, आदम चीनी चावल, पहले तो यही पता लग जाए कि ये चावल का नाम है, ये भी पूछ सकता है। लंगड़े और लंगड़ा आम और बनारसी पान, ये सारे के सारे जीआई टैग किसको मिले हैं?
उत्तर प्रदेश को। ये देखिए अगला जो है मामा जी के नाम से अच्छी तरह प्रसिद्ध है, आप जानते होंगे, मध्य प्रदेश में शासन किया। मामा जी गोंड पेंटिंग सुंदर होती हैं। गोंड की पेंटिंग कोई भी हो भैया, हम तो जानते ही नहीं पेंटिंग, तो हमें तो बहुत सुंदर नजर आती हैं। मामा जी गोंड पेंटिंग सुंदर होती हैं। मामा जी मध्य प्रदेश की बात है। गोंड, गोंड पेंटिंग सुंदर, रीवा के सुंदरजा आम, क्या नाम है इसका? सुंदरजा आम। रीवा, वैसे रीवा लिखा हुआ नहीं आएगा, सुंदरजा आम लिखा हुआ आएगा। किस प्रदेश को मिला है तब आपको बताना है मामा जी, मध्य प्रदेश। और ये दो एक बातें और हैं, उन्हें आप नोट कर लीजिए। ये टेबल मैंने पूरी बना के दी है आपको। ये कांगड़ा की चाय है, यूरोपियन यूनियन द्वारा दिया गया है, ये भी याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश को। ये कांगड़ा तो आपको पता ही है। ये सुंदर जाम हो गए। ये मुरैना की गजक है, क्या है? मुरैना की गजक। ये तो जितने भी लोग अगर यूपी के मध्य प्रदेश से जिनका बॉर्डर मिल रहा है, इतनी बढ़िया गजक आती है मुरैना से, तो मुरैना की गजक ये प्रश्न पूछने का है ही नहीं। वो गजक भी बता रहा है कौन सी गजक, मुरैना की गजक। तो मुरैना कहाँ है? एमपी में। आगे का अगली वीडियो में देखेंगे। Have a nice day, bye.